नमस्कार मैं हूँ हरिश अस्वाल आज आप देख रहे हैं आवाज प्रोग्राम तीन चार महिने में पांच राजियों के विदानसवा चुनाओं होने जा रहे हैं सभी पार्टियां अपना दमखम दिखाने में लगी हैं कहीं जिन्ना की बात हो रही है तो कहीं ब्रस्टाचार का सोर सुनाई दे रहा है लेकि इन सब के बीच में जो जन्ता से जुड़े मुद्दे हैं वो कहीं छूट रहे हैं आज आवाज प्रोग्राम के अपने खास शो में हम जन्ता के जन्परतिनियों से वही सवाल पूछेंगे और जन्ता की वो आवाज उठाएंगे जो आज के इस दौर में किसी को सुनाई नहीं दे रही है मुद्दे जो होने चाहिए थे वो है रोजगार, विरोजगारी, सिक्षा, महिला सुरक्षा, स्वास्ति, सडक, बच्चों के विकास के लिए बात होनी चाहिए थी बात होनी चाहिए थी भारत के नव निर्मान की लेकिन आज बात हो रही है जिन्ना की, हिंदु मुसल्मान की, ब्रामणों की, जातियों की अज जातियों के आधार पर बात की जाती है आरक्षण की, जूटे वादों की मगर बात होनी चाहिए थी सतापक्ष के रिपोर्ट कार्ड की जिसमें उनके द्वारा कितनी योजनाओं को जमीन पर उतारा गया कितनी योजनाओं को सफलता मिली बात इन पर होनी चाहिए थी विपक्ष के सवाल भी इसी पर होने चाहिए थी ताकि एक सही तुलना हो सके सत्ता पक्ष और विपक्ष में मगर सब पार्टियां ध्यान दे रही हैं जातियों पर उन बातों पर जिसमें किसी का भला नहीं होने वाला राम रहीम, राम मंदिर इन सब पर बाते क्या इससे किसी के घर में रोटी आएगी क्या इससे रोजगार मिलेगा लेकिन बात हो रही है उन सब पर जिनसे किसी का कोई भला नहीं होने वाला बात प्रेटन पर होनी चाहिए थी बात रेविन्यू पर होनी चाहिए थी कैसे देश का रेविन्यू बढ़े ना विपक्ष इस पर बात करता है न सत्ता पक्ष इस पर बात करता है पहला दायत पो जो बनता था, वो विपक्ष का बनता था जो सवाल उठा सकती थी मगर कहीना कहीं कहींना कहीं वो इन मुद्दों को भूल चुके हैं ताकि उन से कहीं उनको सत्ता में आगए तो उनसे ना कोई पूछ बैठे तो चलिए कुछ नेताओं के आपको पहले बैयान दिखा देते हैं फिर आगे बात करते हैं मैं फिर इस कस्वे के सभी लोगों के इस बात के लिए अस्वस्त करता हूँ कि वे पेजिजाक यहां पर अपने पुर्वजों की भूई पर रहें अब हम आपको कुछ ऐसे वाक्य दिखाते हैं और बताते हैं जो देश को भढ़काने और भढ़काने का काम करते हैं कुछ देश के ऐसे नेता हैं जो कुछ धरम गुरु जो उल जुल बाते करके देश को अलगी राह पर ले जा रहे हैं इस परकार कुछ निताओं को भी दिखाएं जो जाती विशेश पर फूकस करके चुनाओ लड़ना चाहते हैं चलिए पहले आपको इन लोगों की बातों को सुनाते हैं देश के अजादी में गांदी जी का रोल रहा है उनके साथ मुसल्मानों का भी रोल था अजो गांधी जी का रोल रहा है गांधी एक अंग्रेजों का दलाल था और गांधी नख्यवल अंग्रेजों का सेथी बात है अब अब्दुन गलाम पे कुछ बोलना चाहते हैं ये आतंकपादियों का अपरादियों का एक बहुत हुई शुलियोजित गिर्हो है दिन का काम है केमल हुटमार काना और इन्होंने तुनिया भी यह दिया है उन्हीं मैंसे एक थाफदुल कलाम हो आज कल एक और नया ट्रेंट शुरू हो गया है कुछ यूट्यूब चैनल कुछ न्यू चैनल जिनका भला हो रहा है वो तो हैं गोधी मीडिया जिनका भला नहीं हो रहा है वो हैं रोती मीडिया अब गोधी मीडिया क्या है जिनको कुछ सरकारी विज्यापन मिल गए तो वो तो हो गए गोधी मीडिया अई नाम किस ने दिया जिनको विग्यापन नहीं मिले वो हो गए रोती मीडिया असल में जो काम असल में जो मीडिया का काम था देश को बल देने का काम था सच्चाई का काम था वो सब भूलकर गोधी मीडिया, रोधी मीडिया अपने देश को भला बुरा कहना और इंटरनेशनल प्लैटफॉर्म पर अपने देश की बेज़ज़ती कराना तो ये तो हो गया आजकल मीडिया का काम क्या ये सही है? अपने घर को मजबूत करने की बात जहां होनी चाहिए थी मेरा घर से मतलब देश को ये मीडिया का काम था कि अपने देश को मजबूती देना पर आजकल टियारपी की दौड में जो भागने में लगे हैं न भूल चुके हैं जिसके मन में जो आता है वही बोल जाता है इसका उधारन भी जड़ा आप देख लीजिए आपकी लंका लगाने का सुनियोजुत इंतिजाम सरकार ने नोट बंदी से कैसे किया जो मोमेंटम है वो लगातार बीजेपी की पक्ष में बना रहे और ये देखा भी गिया है दरसल आज के समय में बात होनी चाही थी योगिता की पर आप पूछेंगे किसकी योगिता की योगिता की बात होनी चाही थी उस कैंडिडेट की जो एलेक्शन लणने जा रहा है उसकी योगिता की बात इसलिए होनी चाही थी कि हम उसके हाथ में अपने देश की बांगडोर सौपने लाइक है की नहीं या फिर उल्जुलूल बात करकर वो फिर जाती वादी पर बात करकर अपने वोट लेकर फिर सत्ता सत्ता में बैट कर आपको वही बिरोजगारी पर वही सडकों पर छोड़का चला जाएगा बात होनी चाही थी आये दुगना करने की जो इन्होंने वादे किये थे पर आये असल में किसकी दुगनी हो रही है वो भी देखिए कुरोना संकटकाल में पहले लॉकडाउन के बाद से एक साल के अंदर बारा केंद्री मंत्रियों ने संपत्ति खरी दी ये जानकारी खुद इन मंत्रियों ने ही प्रदान मंत्री कार्याले को दी है कुरोना के इस संकट काल में दुनिया भर की अर्थवस्ता डगमगाई हुई थी और रिपोर्ट है कि गरीवों की संख्या बेता हाशा बड़ी लोगों की नौक्रियां गई और आमदनी कम होने की लगातार खवरे आई चिन मंत्रियों ने ये संपत्यां खरी दी है उनमें विदेश मंत्री एस जैशंकर, महिला पाल विकास मंत्री सिम्रिती इरानी और आयूश मंत्री सोनुईवाल शामिल है इसके सासा संपत्ती खरीदने वालों में नौर राज्य मंत्री भी शामिल है PMO की वेबसाइट पर दी गई जानकारी के हिसाब से पिछले वित्ते वर्ष 2020-21 में इन 12 मंत्रियों ने पुल मिलाकर 21 संपत्यां खरीदी विदेश मंत्री S.J. शंकर ने अपनी घोशा में दक्षिन दिल्ली के वसंत पिहार में तीन करोड 87 लाक रुपे का एपार्टमेंट खरीदा सिम्रिती इरानी ने यूपी के अमेटी लोकसवा शेत्र में 19 फर्वरी 2021 को मैदान मवई गाउं में 12 करोड 11 लाक रुपे के मौजूदा मुल्ले पर जमीन खरीदी सोनुवाल ने इसी साल फर्वरी में डिब्रुगड में तीन संपत्या खरीदी जब वे असम के मुख्यमंत्री थे इसके एक महीने के बाद चुनाओं में जीत दर्चकर असम में पीज़पी ने सत्ता बरकरा रखी लेकिन सोनुवाल की चगा हिमन्त विस्वा को मुख्यमंत्री बनाया गया साथ जुलाई दो हजार इकिस को सोनुवाल को केंद्रे मंती मंडल में बंदर गाह नोवन और जल मार्ग के सासाथ आयूश मंत्रौाले की जिम्यदारी मिली शिरिपाद यसो नाइक तिश्नपाल गूजर साथवी नरंजन जोती इस फैरिस में शुमार है इन नौ राजे मंत्रियों में से छे वो हैं जिन्हें इस साल जुलाई में मंत्री बनाया गया भानू प्रताप सिंग वर्मा, अनपूर्णा देवी, डीयल वर्मा, देवु सिंग चोहान, डॉक्टर महेंद्र और डॉक्टर एल मुर्गन क्रामिड विकास मंत्री गिन्राज सिंग ने 6.5 लाग की संपत्ती को एक साल बाद ही करीब चार गुना ज़्यादा दाम पर बेचा उनकी घोशना से पता चलता है कि उन्होंने 2 फरवरी 2021 को पटना के शिवम एपार्टमेंट में अपना 650 वर्मीटर का फ्लैट 25 लाग रुपे में बेचा पिछले साल घोशना में उन्होंने संपत्ती की लागत 6.5 लाग रुपे बताई थी गिरीराज की पतनी उमा सिन्हा ने अपनी एक संपत्ती जारखंड के देवघर में 1087 वर्मीटर का खर 45 लाग रुपे में बेचा पिछले साल सिंग की गोशना में संपत्ती की लागत करीब 7 लाग रुपे बताई गई थी इसके साथ ही अडानी एश्या के दूसरे सबसे धन्वान उद्योग पती बन गए मुकेश अंबानी मुकेश अंबानी करीब 7.2 लाग करोड पे की संपत्ती के साथ लगातार दस्वे साल सबसे अमीर भारतिय बने भारत में पिछले 12 महीनों में हर महीने 5 अरब बती बढ़ गए हैं आपने देखा किसकी आय दूगनी हो रही है तो इन नेताओं की आय तो बढ़ती जा रही है लेकिन क्या जनता की आय बढ़ी इस सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि वादे आय दूगनी करने के लिए ही किये गए थे अब चलिए जनता से ही सुन लीजिए अब आपको लगता है कि आप लोगों की जो आम देनी है बढ़ी पिछले पांस सालों ने बहुत ज्यादा करोण बती होगे बढ़ी है कहां बढ़ी आपको आप या कैसे वाइट ले रहे मतलब आपको निपता कि बढ़ी की नहीं बढ़ी जुनता परेसान हो रही आप करे बढ़ी है करना करोणा चल रहा है बाई साथ आम दनी है नी महोंगाई इतनी ज्यादा हो रही कैसे बढ़ी कि रोजगार नी है परेसान है दुनिया जिन नहीं आम लेकुछ निवड़ी और महोंगाई हो गई अधर लोगडाउन उधर बीमारी अब क्या करने उसमें क्या मै नेताओं की बढ़ती है नेताओं का क्या है ने जाती होगी अजय को सब जी महंगी हर्ची महंगा ते इंट रिफेंड सम्हेंगा यह पासपट की दुगाने जी अर रोज लोगा दें केलते हैं अमरे रेट कम हैं तो तो थोड़ा बची नहीं बाता ज्यादे से ज्यादा माल खरीदना बढ़ता है पैसे लगते हैं हर चीज भी नहीं ऐसा बिलकुल भी नहीं है क्योंकि अब तो हमारे पास रोजगारी नहीं है तो आमदनी कैसे बढ़ेगी और जब से कोविड आया उसके बाद तो और ज्यादा बढ़ गई है अब सबसे बड़ी समस्या मारे पास अब रोजगार की है ना कि महेंगाई की या फिर आमदनी की क्योंकि नेताओं के पास काम होता नहीं है जब वो नॉमिनेशन अपना फाइल करते हैं तब वो इधा रुधा से फंड लेकर या अपनी पूरी प्र परशान होता है वो नौकरी के लिए परशान होता है और नेता कभी परशान में होता और उनकी जो आमदनी है वो हमेशा बर्ती रहती है अच्वा परदेश नहीं होगा जब मतपेटियां खुलेंगी तब निर्मय होगा कि इदर असल सरकार में वापसी कौन कर रहा है तरह जो सरकार में है वही पार्टी के सरकार जोल बंदी के साथ जारी रही लेकिन एक सवाल वह सवाल यह है कि जब चुनाव नजदीक आते हैं तो नेता कहते हैं कि जंता के आं जानने की नजदी दूहनी हो गई जनता तो दर असल जैसी थी उसी हालत ऐसे में कुछ लोगों से बात्षीत करेंगे और चांदे की कोशिच करेंगे कि जैसे मेताओं के आंदरी जनता की जब दुब आजाए। पूरी साइकी कंप्रीट होने के बाद दुबारा जिक्चुनावाता है, तो अपता लगता है कि आपकी तो आमदनी वही की वही रही, जब कम और होके, तिक नेताओं की आमदनी दर्सल कुटी है, अगर वो वादाओं की रोटिया नहीं पकाएंगे, तो जनता उनको बोट की के वल वादे करने कारीगा है, कि आप लुए वंहुम्हां, हम्नोगों को पना अपना खुदी फ्रागल करना होता है, कि हम ऐसी बॉठेक़ करने के लुए किसे लिए जो थोलोग ऍे ही पाहिता है, गल्तुमदा स्ऴत्ध प्लोट की दिया सब लूग करते हैं, एसे में व्यापारी हमारे सामने आ गए है यह दुकान है इसके नमस्कार क्या नाम है अपका पुरेश कुमार जी आप ब्यापार करते हैं नहीं है तो इसके बताने की कोशिश करिएगा तो पता लगता है कि नेता के अंतर ही दुगनी हो गई जनता को चीज समझ भी आती हर बरस हर पांच के बाद जो पांच वर्षे योजना है सरकार की जब यह खतम होती है जो पूरी साइकल होती है फिर वही बाद ही जनता इको सब्सक्राइब तो बोर्ट लेने के लिए है सब्सक्राइब करेंगे जो आंदनी वाला खेल है यह जो आंदनी वाला फैक्टर है इस पर क्या कह रहे हैं लोग क्या कह रहे हैं इसको तब्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो काफी कुछ सेल करते हैं और सेल करते बहाषणवाजी में यह सेल कर जाते हैं कि जब हम सरकार में आएंगे तब लेकिन पाट साल क्षाल का समय रहा आता तो एक साल के अंतराल में और आती है कि अपने बुद्व बढूते हैं अगर सभी लोग मिल करके थोड़ा करते रहें तो शायद मेरी स्वोस्ता किसी आउसे तब रेगी लांग से करना पड़ा किसी ने भी सॉल्ट की है तो मुझे तो अलीडी खत्म हो जाएंगे आपको कहा होगा अरजुजी अपक्या काम करते है तो चुनाओ खत्म होते हैं तब तक जो अलग कामजी कारवाई होती है तब पता लगता है कि दाकिले में तो जरसल यह दाखिल है कि पिछली वार से इस वार नेटा जी कि आंदर अधर उसको चैनल के साथ किस तरीके का प्या सब्सक्राइब करते हैं तो बहुत करते हैं आप जंता के अंदरी करते हैं आठी विकास करते हैं चुनाओ खत्म पात साल बात पर नेटा नामंकन बरने जाता है तो आपने बताया कि विकास जो है जो विकास की बात होती है विकास हो रहा है हमारे इस खास कार्यक्रम का मकसद यही है कि जनता के आवाद हम उठाएं लेकिन आज एक सवाल जनता पर भी ऊठता है असल में जब रैलियां होती हैं तो रैलियों में भीड दिखाई देती है हजारों की संख्या में और ये आरोप लगता है कि ये पांसो हजार रुपे लेकर ये भीड जुटाई गई है तो सोचिए ये पांसो हजार रुपे लेकर वो नेता क्या कर रहा है और आप क्या कर रहे हैं वो पांसो हजार रुपे देकर वो भिर जुटा कर ये दिखाना चाता है कि देखिए मेरे साथ कितने लोगों का समर्थन है और इस पांसो हजार रुपे के चक्कर में आप अपने देश का सौधा कर देते हैं कहीं आप अपने भविश्य का सौधा कर देते हैं तो आप अपने जमीर से पूछेगा कहीं इन चंद पैसों के लिए आपने अपने देश का सौधा तो नहीं कर दिया कहीं आपने अपने देश को गलत हातों में तो नहीं दे दिया तो इसी तरह के प्रोग्राम हम किस्सा कुर्सी का माहौल गरम है हमारे खाशो पूछता है उतराखंड और मुद्दा आपका जैसे प्रोग्राम हम सीधे जनता के सवाल पूछने का मौका देते हैं अपके ही बात नेताओं से पूछते हैं देखे किस तरह से जन परती निदियों से उनके ही सामने सवाल करते हैं आप बात को नौलेज पूरी रखें एक तो यह फेस्बुक और वर्ट्सिप यूश्टी में जो हमारे नेता पढ़ाई कर लेते ना इससे बड़ी दिक्कत पैदा हो गई सर क्या हमें रोजगार के लिए सिर्फ इलक्षन का सारा लेने पड़ागा जब इलक्षन होंगे तभी सरकारी बढ़ती आएगी प्री बिजली प्री पानी पांच जजार रुपे कि अगर हर्दवार में 10 जजार रुपे की नौकरी मिलेगी सौरब लिटर तेल है क्या दस जार पे में पूरा हो जाएगा यह यह दर दिख रहा है आप इकी सरकार में चूडियां भी बेजी गई थी मोटर साइकल को रिक्षे के ओपर भी रखा गया था रसोई के एस को भी सलेंडर को भी करने में लेकर घुमे थे आज इतना आप बदलाव देख रहे हैं यह बारती जनता पार्टी का योगदान है मार्केटिंग की कमी लग रही है मुझे फिर लोगों तक योजना आपकी पहुंचने पारी है प्रेंका गांदी जी के बारे में एक बात हमेशा कहता हूँ कि वो कॉंग्रेस की सबसे ज़्यादा भीड जुटाओं नेता है वो भीड जुटाओं नेता नहीं है जनता की नेता है हमें योगी नहीं चाहिए योग मुखमंत्री चाहिए आता है यमुना को साफ करेंगे दिल्ली की बात कर रहा हूं और जब साफ सुभाई की बात होती है तो MCD के हाथों में आपके हाथों में क्या है तो तब होगी जब नौकरी होगी विरुजगारी चरम पर है आप कहां लिस्टों की बात कर रहे हैं आप के लिए कहा जाता है कि प्रदेश इस्तरव जब आपकी सरकार आती तो गुंडागर्दी चरम परोजाती इसको कैसे काउंटर करेंगे राम मंदिर बड़ी-बड़ी बाते गुंडागर्दी हटा देंगे यह सब हटा देंगे आप बिल्कुल यंग कैसे खेलें हिंदू जो है वह दरसल केंद्र बिं और वह देंगे इसुग जोता हैं दिल्ली में 16 प्रतिशत के आसपास राजिस्थान में 18 प्रतिशत हर्याणा में 20 प्र्टिशत जंग्मू कश्मीर में 21 प्रतिशत बिहार में 10 प्रितिशत, तिरुपुरा में 15 प्रितिशत के आसपास, जारखण में 14 फीज़ी के आसपास, पॉनुचैरी में 11 फीज़ी के आसपास. ये बेरोजगारी धर के आकडे हैं सर। मैं जो पढ़ रहा हूं, जो नहीं पढ़े जाते हैं मैं जानता हूं, मैं ये भी जानता हूँ ये उनके पास भी आकड़े होंगे जो आकड़े मेरे पास हैं ये मुद्दा क्यों नहीं है सर्टी जी के बारे में नहीं नाम नहीं लिए आप लिए मायावती पर एक सेकंड रुख लिजिए एक सेकंड कोई बात नहीं है ओम जी क्या वाकई लिजिए ओम सुध नहीं ओम सुधा उनावी माहूल इतना गरम है कि हर किसी को अपने सामने सिर्फ पर सिर्फ कुर्सी नजर आ रही है कि कैसे ने कैसे ये कुर्सी मिल जाए लेकिन एक बार फिर हम यही कहेंगे कि जनता के मुद्दे कहां हैं क्योंकि जनता की बात कोई नह बहुत कुछ है लेकिन अब इस समय में आपको ही सुनना है और आपको ही चुनना है क्या आप सरकार देश निर्माण के लिए चुन रहे हैं या फिर नेताओं के निर्माण के लिए और इस तरह से सरकारे आती जाती रहेंगी आम जनता यूही बटकती रहेगी अगर सही चुनाओं नहीं करोगे इसलिए आज ये सीधे सवाल हम उठा रहे हैं और आप जरा ध्यान से सुनिये आप क्योंकि आपको क्योंकि अब आपके लिए एक बहुत जरूरी सुचना है ये मेरे साइड में फोन नमबर चल रहा है जिस पर आप अपना टेक्स मेसेज अपना वर्टसैप मेसेज सीधा जनता अपने विधायक से पूछ सकती है तो इसमें आप अपनी लोकेशन कहां से आप हो आपकी क्या समस्याएं हैं आप अपने जन परतिनीदी से अपने विधायक से सीधा सवाल कर सकते हैं हम आपने कारेकरम के माद्यम से आपके सीधे सवालों को उनसे पूछेंगे तो आज ये प्रोग्राम मैं इनी कुछ सवालों के साथ छोड़े जा रहा हूं कि क्या आप सही चुनाओ करेंगे देश निर्मान की बात करेंगे अगर देश का विकास होगा तो सभाविक है हमारा विकास तो निश्चित ही है तो अपने सुजाओ अपने सला बताते रहेगा और इस तरह बेबाकी से हम आपके मुद्दे उठाते रहेंगे फिलाल मुझे दीजिये अजाज़त नमशकार जैहिन